नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस powerful Motivation यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको chanakya niti के अनुसार बताएंगे कौन सा काम आपको महिला के साथ बेशर्म होके करने चाहिए, जिसको करने से आपका जीवन स्वर्ग बन जाएगा और सफलता आपके कदम चूमेगी। लेकिन दोस्तों, उससे पहले हम आपको आचार्य Chanakya जी के कुछ ऐसे अनमोल वचनों से अवगत कराएंगे जो कि आपके जीवन को एक सार्थक मोड़ दे सकते हैं, आपको जीवन जीने का सही रास्ता दिखाते हैं। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं उनके बारे में। दोस्तों, Chanakya जी कहते हैं, जिस देश में आदर नहीं, जीने के साधन नहीं, विद्या प्राप्त करने के स्थान नहीं, वहां पर रहने का कोई लाभ नहीं होता है। दोस्तों, शक्तिशाली शत्रु और कमजोर मित्र हमेशा ही नुकसानदेह होते हैं। हाथी को अंकुश से, घोड़े को चाबुक से, सींग वाले पशु को डंडे से और दुर्जन व्यक्ति को तलवार से दंड देना चाहिए। दोस्तों, आचार्य Chanakya जी कहते हैं, जो लोग मिली हुई चीज को छोड़कर उस चीज के पीछे भागते हैं जिसके मिलने की कोई उम्मीद ही ना हो, ऐसे लोग मिली हुई चीजों को भी खो देते हैं। दोस्तों, जिस जगह झगड़ा हो रहा हो वहां पर कभी भी खड़े नहीं होना चाहिए। कई बार ऐसे झगड़ों में बेगुनाह भी मारे जाते हैं। दोस्तों, Chanakya जी कहते हैं, धर्म गुरु का ज्ञान, दवाइयां आदि का सदा संग्रह करते रहना चाहिए। समय आने पर यह सब चीजें इंसान के काम आती हैं। मित्रता उस स्थान के लोगों से की जानी चाहिए जहां पर शर्म, चतुरता, त्याग जैसी आदतें अवश्य हों। दोस्तों, Chanakya जी कहते हैं, सोना यदि किसी गंदी जगह में भी पड़ा हो तो उसे उठा लेना चाहिए। दोस्तों, Chanakya जी कहते हैं, पत्नी जैसी भी हो, धन जितना भी हो, भोजन कैसा भी हो, यह सब यदि समय पर मिल जाए तो सबसे अच्छा होता है। इस संसार में कोई ऐसा प्राणी नहीं है जिसमें कोई दोष ना हो। शिक्षा यदि किसी घटिया प्राणी से भी मिले तो लेने में संकोच नहीं करना चाहिए। दोस्तों, Chanakya जी कहते हैं, जब विनाश काल के दिन आते हैं तो बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है। दुश्मन के साथ धोखा करने से धन का नाश होता है और ब्राह्मण के साथ धोखा करने से कुल का नाश होता है। दोस्तों, यदि किसी दुष्ट वंश में बुद्धिमान कन्या हो तो उससे शादी कर लेनी चाहिए। गुण ही सबसे बड़ी विशेषता मानी जाती है। लड़की की शादी सदा अच्छे घर में करनी चाहिए और बेटे को शिक्षा अवश्य दिलवानी चाहिए। पागल बुद्धिहीन आदमी से सदा दूर रहें, ऐसे लोग पशु समान होते हैं। दोस्तों, अगली बात है, अपने मन का भेद दूसरों को देने वाले लोग सदा ही धोखा खाते हैं।
दोस्तों, Chanakya जी कहते हैं, परिश्रम करने से इंसान की गरीबी दूर हो जाती है और पूजा करने से पाप दूर हो जाते हैं। अब दोस्तों, आइए जानते हैं किन कामों को व्यक्ति को बेशर्म होके करना चाहिए। आचार्य Chanakya ने कई ऐसी बातें बताई हैं जो सभी लोगों को अपने जीवन में उतार लेनी चाहिए। जी हाँ, ऐसे में कहा जाता है कि बेशर्म ना बनो, लेकिन आचार्य Chanakya जी ने कहा है कि अगर शान से जीना है तो कुछ कार्य को करने के लिए बेशर्म बनना बहुत जरूरी है। जी हाँ, वही आज हम उसी कार्य के बारे में बताने जा रहे हैं, आइए जानते हैं। दोस्तों, नंबर एक, आचार्य Chanakya ने इस बात को साफ-साफ कहा है कि भोजन करते समय हमें शर्म नहीं करनी चाहिए। जी हाँ, हमेशा और हर जगह भोजन करते समय बेशर्म होकर भोजन करो और भोजन करते समय शर्म करोगे तो भूखे ही रह जाओगे। दोस्तों, Chanakya जी दूसरी बात बताते हैं, पढ़ाई करते समय बिल्कुल भी शर्म मत करो। अगर आपको कोई सवाल समझ नहीं आ रहा है तो बेशर्म हो जाओ और उसे अपने teacher से पूछो, क्योंकि जो व्यक्ति पढ़ाई करते वक्त शर्म करेगा वह व्यक्ति अपने जीवन में सफल नहीं हो सकता है। दोस्तों, नंबर तीन, आचार्य Chanakya ने कहा है कि धन कमाने के लिए कोई भी कार्य छोटा या बड़ा नहीं होता है और किसी भी कार्य को करते समय शर्म नहीं करनी चाहिए, वरना आप कभी भी धन नहीं कमा पाएंगे। जी हाँ, यदि कोई व्यक्ति धन कमाने के लिए किसी भी कार्य को छोटा या बड़ा समझकर शर्म करता है तो वह अपने जीवन में कभी भी धन अर्जित नहीं कर सकता है। अब दोस्तों, आइए जानते हैं कि महिलाओं से कौन सी चीज बेशर्म होकर लेनी चाहिए या कौन सा काम बेशर्म होकर करना चाहिए औरत के साथ। दोस्तों, हमारे भारतीय समाज में आज भी महिलाओं को देवी का दर्जा दिया जाता है, क्योंकि दोस्तों जिस घर में औरत का सम्मान होता है उस घर में देवी लक्ष्मी वास करती हैं और उस घर में हमेशा खुशियां आती रहती हैं। इसीलिए दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार आपको कभी भी औरत से प्यार मांगने में या जबरदस्ती लेने में शर्म नहीं करनी चाहिए, क्योंकि दोस्तों पति पत्नी का रिश्ता प्यार से ही शुरू होता है और प्यार पर ही टिका होता है। अगर आप औरत से प्यार लेने में या मांगने में शर्म करेंगे तो इस वजह से आपका रिश्ता टूट सकता है, क्योंकि दोस्तों औरत कभी भी आपसे ये नहीं कहेगी कि आप उसको प्यार करें। औरतों को मर्दों के मुकाबले बहुत ज्यादा शर्म लगती है, जिसकी वजह से वो आपसे कभी भी प्यार नहीं मांग पाएंगी और अंदर ही अंदर आपसे नाराज भी हो जाएंगी। इसीलिए दोस्तों, औरत से प्यार मांगने में या जबरदस्ती लेने में कभी भी शर्म ना करें। तो दोस्तों, आज का वीडियो बस यहीं तक था। मैं आशा करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। तो चलिए दोस्तों, मैं मिलता हूं आपसे किसी ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। तब तक के लिए स्टे मोटिवेट, स्टे फेयरलेस।